मूवी की स्टार्ट में हम देखते हैं एक ट्रक को सेनिटाइज किया जा रहा था क्योंकि पास ही कि एक फैक्टरी से कुछ लीकेज हो गई थी वो ट्रक थोड़ा दूर जाता है और एक हीरन से टकरा जाता है इस टकर से हीरन की मौत हो जाती है पर हीरन थोड़ी दिर बाद खुद ही जिन्दा हो जाता है और हम देखते हैं कि हीरन की आँखे पूरी तरह से वाइट कलर की हो चुकी थी इसके बाद हम देखते हैं सियोक नाम के एक मैनेजर को जो अपनी पत्री से डाइवर्स होने के बाद अपनी मा और बेटी सुवान के साथ रहता था सुवान का कल बर्थडे था इसलिए सियोक उसके लिए एक प्लेस्टेशन ले जाता है सुवान को वो गिफ्ट पसंद नहीं आता क्योंकि उसके पास पहले से ही वो प्लेस्टेशन था सुवान कहती है कि वो अपना बर्थडे उसकी मा के साथ मनाना चाती है सुवान सियोक को उसे बुसान ले जाने को कहती है जहां उसकी मा रहती थी सियोक की मा भी उसे सुवान को बुसान ले जाने को कहती है इसलिए अगले दिन सियोक सुवान को बुसान ले जाने के लिए ट्रेन स्टेशन पर जाता है इस ट्रेन में इन दोनों के साथ एक बेसबॉल टीम, दो बुड़ी औरतें एक मतलबी बिजनसमैन यौनसुक, एक कपल और एक होमलेस आदमी चोई भी था टिकट कलेक्टर से बसते हुए एक लड़की उस ट्रेन पर चड़ जाती है जिसके पैर पर एक चोड का निशान था और वो ट्रेन चलने लग जाती है वहीं रेलवे स्टेशन पर कुछ अजीब घटनाए हो रही थी सुआन भी ये सब देख लेती है पर वो सियोग को इसके बारे में नहीं बताती क्योंकि सियोग सो रहा था ट्रेन के बात्रूम में इंफेक्टि लड़की अपने इंफेक्शन को रोकने के लिए अपने पैर पर एक कपड़ा बांती है ट्रेन के अटेंडनेट को मतलबी बिजनसमैन यौनसु बताता है कि जैन्स ट्वालेट में एक पागल आदमी काफी देर से घुसा हुआ था इसलिए अटेंडनेट चोई को अगले स्टेशन पर ट्रेन से उतर जाने को कहता है वहीं वो इंफेक्टि लड़की अब नीचे गिर जाती है स्वान ट्वालेट यूज करने के लिए जाती है और वहाँ पर वो सांग से मिलती है जो उसे दूसरा ट्वालेट यूज करने को कहता है क्योंकि उस ट्वालेट में उसकी प्रेगनेट वाइफ थी ट्रेन के अटेंडनेट उस इंफेक्टि लड़की के पास जाती है और हेल्प के लिए एक डॉक्टर को बुलाती है infected लड़की train के attendant को काट लेती है और उसे भी infected कर देती है और उस बोगी में infected लोग एक दूसरे को काट कर infection फैलाने लगते हैं सियोग स्वान को लेकर उस बोगी से दूसरी बोगी की तरफ भाग जाता है सांग भी अपनी pregnant wife सियोग को लेकर infected लोगों से दूर नॉर्मल लोगों की बोगी में आ जाता है ये लोग ग्लास पर पेपर चिपका देते हैं ताकि जूम्बी उन्हें ना देख पाएं तब ही सियोग को उसकी मा की कॉल आती है जो सियोग को सुवान का ख्याल रखने को कहती है दरसल सियोग की मा भी उस वाइरस से infected हो गई थी और वो भी कुछ समय बाद जॉम्बी बनने वाली थी इसलिए वो आकरी बार सियोग से बात करना चाती है तब ही सियोग की मा भी एक जॉम्बी बन जाती है और फोन कर जाता है टीवी पर बताया जाता है कि इस वाइरस के कारण लोग एक दूसरे को मार रहे हैं चारों तरफ दंगे हो रहे थे और साउथ कोरिया में एमरजनसी घुशित कर दी गई थी सरकार लोगों को उनी के घरों में सुरक्षित रहने को कहती है ट्रेन में अनॉसमेट होती है कि ट्रेन अब आखरी स्टेशन में रुकेगी और वहाँ पर आर्मी को भी बुला लिया जाता है सियोक को उसका बॉस बताता है कि आखरी स्टेशन में आर्मी के लोग उन्हें कॉरेंटीन कर देंगे वो सियोग को एक दूसरे गेट से बाहर आने को कहता है ताकि वो सियोग और उसकी बेटी को खुच जाकर पिक कर सके और उन्हें क्वारंटीन होने से बचा सके ट्रेन स्टेशन पर रुखती है जो पूरी तरह से खाली था यौन्सुक ट्रेन के ड्रैवर को कहता है कि वो ट्रेन को बुसान के और ले जाए पर ट्रेन का ड्रैवर ऐसा नहीं करता ट्रेन से उतरे लोग अब में गेट की तरफ जाने लगते हैं और सियोग दूसरे गेट से जाने लगता है मेन गेट पर लोग देखते हैं कि वहाँ आर्मी वाले सभी वायरस से इंफेक्टिड हो चुके थे और जॉम्बीज बन चुके थे आर्मी के लोग काफी पैसेंजर्स को इंफेक्ट कर देते हैं स्वान को एक जॉम्बी काटने वाला था कि तभी सांग उसे बचा लेता है सांग और बाकी के लोग जॉम्बी को रोपते हैं और बाकी बचे पैसेंजर्स ट्रेन पर चड़ने लगते हैं यौन सुप ट्रेन को जलाने को कहता है और ट्रेन का ड्राइवर ट्रेन स्टार्ट कर देता है सियोग, सांग और मिन भी किसी तरह ट्रेन पर चड़ जाते है ट्रेन का ड्राइवर ट्रेन को बुसान की तरफ मोडता है वहीं ट्रेन में जॉंबी से भरी एक बोगी में सियोंग और सुवान एक ट्वालेट में चिप जाते हैं सांग अपनी वाइफ को कॉल करता है और हमें पता चलता है कि उसकी वाइफ बोगी नंबर 13 में हैं और वो इस वक्त बोगी नंबर 15 में थे उन्हें उन तक पहुँचना था पर बीच में जॉंबी से लड़ने के लिए तयार होते हैं वो अब इन जॉंबी से लड़कर आगे बढ़ने वाले थे ये तीनों जॉंबी से लड़ते हैं और एक बोगी को पार कर लेते हैं अगली बोगी में मिन के बागी के दोस्त थे इसलिए वो किसी को भी मार नहीं पाता तब भी ट्रेन एक टरनल से गुजरती है और ये देखते हैं कि जॉम्बीज अंधेरे में देख नहीं सकते अंधेरे में जॉम्बीज सिर्फ आवास की तरफ जाय करते थे सियोग सांग की फोन को ट्रेन में थोड़ा दूर फैंक देता है और उस पर कॉल करता है सारे जॉम्बीज फोन की तरफ भागते हैं और ये तीनों मौका पाकर ट्रेन की उस बोगी को भी पार कर देते हैं और ये तीनों सियांग और सुवान से मिलते हैं जो एक ट्वालेट में छिपे हुए थे। ट्रेन टरनल से बहार आती है और रोशनी के कारण जॉंबीज बीने देख लेते हैं। इसलिए ये तीनों भी एक ट्वालेट में छिप जाते हैं। मिन कीम को बता देता है कि वो उनके पास आने वाले हैं। कीम ये बात उस बोगी में बता देती है और यॉंसु कहता है कि कीम के दोस्त बिना इंफेक्टिड हुए इस बोगी तक कैसे पहुंच सकते हैं। उस बोगी में मौझود बाकि के लोग भी यही सोचते हैं कि किम के दोस्त INFECTED होंगे और वो उन्हें अपनी बोगी में लेने से मना कर देते हैं वहीं सियॉक, सांग और मिन और बाकि के लोग भी जॉंबीズ से भरी आखरी बोगी को पार कर लेते हैं तबी चोई एक कैन पर पैर रख देता है और जॉम्बीज उसकी तरफ भागते है सांग दर्वाजे पर जॉम्बीज को अंदर आने से रोकता है और सियोक अगला दर्वाजा खोलने को कहता है पर अगली बोगी में मौजूद लोग दर्वाजा नहीं खोलते क्योंकि उन्हें लग रहा था कि शायद ये लोग भी वाइरस से इंफेक्टेट होंगे तब ही एक जॉम्बी सांग के हाथ पर काट लेता है मिन बेस्बॉल से दर्वाजे को तोड़ देता है लेकिन यॉन्सुक दूसरे दर्वाजे को पकड़ लेता है और उन्हें अंदर आने से रोपता है सांग सियोक को वहाँ से जाने को कहता है और जॉम्बी उस पर हमला करके उसे भी इंफेक्टेट कर देते हैं सियोक और बाकी के लोग दर्वाजे को खोल कर अंदर चले जाते हैं पर एक बोड़ी औरत को जॉम्बी काट लेता है और ये सब उसकी बहन देख लेती है सियोक यॉनसुक को मारता है क्योंकि उसकी वज़ा से कई लोग मारे गए थे यॉनसुक कहता है कि सियोक और उसके साथ ही इंफेक्टेट हो सकते हैं इसलिए उन्हें अगली बोगी में बेज देना चाहिए बाकी के पैसेंजर्स भी उन्हें वहाँ से चले जाने को कहते हैं और ये लोग अगली बोगी में चले जाते हैं बूड़ी औरत अपनी बहन को देखती है जो अब एक जॉम्बी बन चुकी थी उसे वहाँ मौझूद लोगों के सेलफिश बिहेवियर पर काफी गुसा आ रहा था इसलिए वो दर्वाजा खोल देती है जिससे जॉम्बी उनकी बोगी में आ जाते हैं सियोग को उसका असिस्टेंट बताता है कि वाइरस बायोटेक नाम की एक फैक्टरी से फैला था बायोटेक वही कंपनी थी जिसके सारे शेयर सियोग की कंपनी ने बेज दिये थे और वो कंपनी दिवालिया हो गई थी इसलिए BioTech ने ये वाइरस जानमूच कर फैलाया था ट्रेन का ड्राइवर ट्रेन को रोग देता है क्योंकि आगे एक ट्रेन का एक्चिडन्ट हुआ था ड्राइवर कहता है कि वो एक दूसरी ट्रेन को बुसान की और ले जाएगा और वो ट्रेन लेफ साइड के लास्ट ट्रैक पर हुगी ड्राइवर सभी पैसेंजर्स को उस ट्रेन पर चड़ने को कहता है और हम देखते हैं यौनसूप और ट्रेन के कंडेक्टर को जो एक ट्वैलेट में छिपे हुए थे ड्राइवर एक नई ट्रेन स्टार्ट करता है और यौनसूप ट्रेन के कंडेक्टर को जोंबी के बीच फैंक कर वहाँ से भाग जाता है तब ही एक ट्रेन सामने से आती है और वहाँ खड़ी ट्रेन को टककर मार देती है किम और मिन एक ट्रेन पर चड़ते हैं और उसका दूसरा दरवाजा खोलने की कोशिय करते हैं पर तब ही यॉन्सूप वहाँ आ जाता है और किम को एक जॉंबी के उपर फैंक देता है जॉंबी किम के पैर पर काट लेता है थोड़ी देर बाद किम भी जॉंबी बन जाती है और मिन को काट लेती है वहीं सियोग, सांग, सुवान और चोई ट्रेन के नीचे फसे हुए थे ट्रेन का ट्राइवर यॉन्सूप को ट्रेन के और आते देखता है और वो यॉन्सूप की मदद करने के ले जाता है पढ़ जाते हैं ये तीनों ट्रेन पर चड़ जाते हैं जॉंबी जॉंबी भी ट्रेन को पकड़ कर उस पर चड़ने की कोशिश करते हैं पर सियोग लाद मार कर जॉंबी को ट्रेन से अलग कर देता है सियोग देखता है कि इंजन में यॉंसुक बैटा हुआ था जो एक जॉंबी बन चुका था यॉंसुक और सियोग में लड़ाई होती है और यॉंसुक सियोग को काट लेता है सियोग खुद को एक चेन से बानता है और यॉंसुक को ट्रेन से नीचे फैंक देता है सियोग समझ जाता है कि थोड़ी दिर बाद वो भी एक जॉंबी बन जाएगा इसलिए वो सुवान और सियोग को ट्रेन को रोकना सिखाता है वो उन्हें बताता है कि वो बुसान में ट्रेन को रोक कर सुवान की मा के पास चले जाएं इसके बाद सियोग भी एक जॉम्बी में बदल जाता है और उसे सुवान के बचपन के कुछ फ्लैश पैक आते हैं तभी सियोग ट्रेन से पूँच जाता है सियोग और सुवान बुसान स्टेशन से पहले ट्रेन को रोग देते हैं और एक टनल को पार करते हुए टनल की दूसरी साइड चले जाते हैं जहां उन्हें आर्मी वाले देख लेते हैं आर्मी को लगता है कि शाहद ये दूनों भी जॉम्बी हैं वो उन्हें शूट करने वाले थे कि तभी सुवान वो पोएम गाने लगती है जो उसने अपने माता पिता के लिए लिखी थी soldiers समझ जाते हैं कि ये लोग infected नहीं है और वो उन्हें rescue कर लेते हैं और ये movie end हो जाती है Train to Busan इस movie की IMDb rating है 7.6 मैं उमीद करता हूँ कि आपको ये movie पसंद आई होगी ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद